अ किष़ालो बच्चों आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे वी कि पूटु पल्फार्म किया होती है तो कीमेश्ट्री और बाउलोजी वीडियो की फुल पार्म देखनें के लिए आप यह पूरा वीडियो देखै तो लो हेडिन है हमारी Full Farm of Chemistry and biology तो हम पहले chemistry ..... जानते हैं तो यह हमने सारे लिखे रखेए Chemistry के ठीक है एक यह अधने टर्म लिखलए तो chemistry में जो C होताई उसका मतलब है community और S का मतलब होता है health E का मतलब है embirect Newman का मतलब है medicine I का मतलब है industry S का मतलब होता है science and और t का मतलब होता है टीचिंग, r का मतलब है research और भाई का मतलब है you. अब हम इनकी क्रमसा हिंदी देखते हैं, community का मतलब संदाई होगा, health का मतलब स्वास्ते होगा, environment का मतलब करयाबन होता है, मेंडिशन का मतलब दवा होता है, इंडेस्टरी का मतलब उद्योग होता है, साइंस का मतलब विज्ञान है और टीचिंग का मतलब सिच्छन है, रिसर्च का मतलब कोश करना और बाई का मतलब आप है तो ये थी हमारी केमेस्टरी की फुल भार तो इसे एक और फिशर देख लिएजिए क्या बोलते हैं केमिस्ट्री के सारे बढ़ड है यह हमारे तकमिस्ट्र के फुल पर अब हम देखते हैं वाई लोजी की फुल फार्ड क्या होती है वाई लोजी के हम सब्चरों के एक साड़ से लिकाँ अगर बेग्यानिक दर्ष्ट से देखा जाए तो क्या होगा बाइलोजी की कोई फुलफार्म नहीं होती है बाइलोजी क्या है दो प्रकार के शब्दों का एक सही होगा है बाइलोजी की बेग्यानिक दर्ष्ट से कोई फुलफार्म नहीं है जैसे क्यमेस्ट्री की प्रते वर्ड की एक मेनी था लेकिन ऐसा बाइलोजी में नहीं होता है तो बाइलोजी क्या है दो प्रकार के सब्दों का एक मेल है इसमें बायो है बायो का मतलब लाइफ होता है और इसमें लोजी है लोजी का मतलब लोगस होता है और लोगस की मतलब होता है इस्टडी अर्था इस्टडी का मतलब होगा अधिन करना और लाइफ का मतलब है जीवन तो इसमें हम क्या करते हैं यानि कि हम कह सकते हैं लाइफ की की बिक्यानिक दर्श से कोई परिवाशा का मतलब कोई भी पुलबार नहीं है तो ये बच्चों थी chemistry and biology की पुलबार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्य